क्या आपको पता है बच्चों का उमर के हिसाब से उनका बजन का बढ़ना बहुत ही जरूरी है उनके अच्छे हल्ट के लिए और फ्यूचर के लिए लेकिन क्या आपको पता है आपके बच्चों का बजन कितना है अगर आपका जबाब है नहीं मतलब आपके घर पे कोई भी weight scale नहीं है, weight machine नहीं है और इसलिए आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक बहुत ही प्यारा सा digital body weight scale और खास कर ये है बच्चों के लिए और इसका दाम है सर्फ 6.99 रुपीज, link description में दिया हुआ है और इसको मैंने खरीदा है onlinebazar.com से और वहाँ से खरीदने से अगर आप prepaid payment करेंगे तब आपको 5% extra discount मिलेगा साथ ही ये बच्चों के अलावा घर के सभी लोग अपना बजन कर सकते हैं मतलब इसमें आप 180 kg तक बजन कर सकते हैं और minimum है 5 kg लेकिन सबसे जो जरूरी बात है वह है accuracy मैंने इसको test किया है और वह test वाला वीडियो देखने के लिए आप इस वीडियो को आखिर टक जरूर देखे तो चलिए सबसे पहले देखते हैं इसका unboxing वीडियो उसके बाद मैं करूंगा test और मैं खुटका बजन करके भी दिखाऊंगा तो ये देखिए ये रहा box उपर में लिखा है electronic body skill और इसमें product का design दिया हुआ है actually ये अलग-अलग design का आता है तो ये होगिया उपर का हिस्सा side में electronic body skill और पीछे अलग-अलग design दिखाया है मैंने जो खरीडा है ये वाला खरीडा है आप अलग-अलग design खरेच सकते हैं तो चलिए करते हैं इसका unboxing तो ये देखिए ये हो गिया user manual और ये हो गिया actual product देखिए कितना cute सा है बच्चों को ये बहुत ये पसंद आएगा उपर में cartoon का एक picture भी है pink color का है और यहाँ पे ये हो गिया LCD जहाँ पे weight दिखाएगा temperature भी दिखाता है तो design के हिसाब से ये बहुत ये अच्छा है उपर में ये एक toughened glass है ये tempered glass है ये तुट्टा नहीं है असानी से और ये एकदम slim है देखिए एकदम slim है और lightweight है इसको carry करना एकदम आसान है उसके नीचे देखते हैं नीचे यहाँ पे आपको charge sensors मिल जाता है ये हो गया 1, 2, 3, 4 sensors है इसी से weight calculate होता है उसके बाद यहाँ पे एक reset का button है उसके बाद यहाँ पे हो गया battery का compartment यहाँ पे आपको 2 AAA battery दालना पड़ेगा जो उन्होंने 7 में ही दिया है तो देखने में यह बहुत ही अच्छा है लेकिन सर्फ देखने में अच्छा होने से नहीं होगा सबसे जो जरूरी है बो है इसका accuracy तो चलिए देखते हैं यह weight machine accurate है के नहीं तो accuracy को proof करने के लिए मैं यहाँ पे 5 kg का packets लिया हूँ क्योंकि यह जो weight machine है यह minimum 5 kg weight map सकता है तो इसलिए मैंने 5 packets लिया है सभी का बजन है 1 kg 1 kg तो यह देखिए यह पहला वाला packet 1 kg का दूसरा वाला 1 kg का तिसरा वाला 1 kg का उसके बाद यह वाला 1 kg का और यह भी 1 kg का मतलब total हो गया 5 kg तो अभी इन packets को इस weight machine पे रखेंगे और देखेंगे के यह accurate है की नहीं तो चलिए अभी रखते हैं तो देखिए यहाँ पे रिडिंग दिखा दिया है 5 kg एक्सो ग्राम मतलब एक्सो ग्राम ख्राशा ज़्यादा दिखाया है और वो इसलिए मतलब यहाँ पे लिखा हुआ ही है आप देख सकते हैं deviation 100 gram मतलब यह 100 gram ज़्यादा दिखा सकता है तो मतलब यह accurate है सिर्फ आपको 100 gram कम करना पड़ेगा तो यह accurate weight machine है और कॉम्पनी ने कोई भी धोका दरी नहीं किया है सब कुछ साब साब बोल दिया है तो चलिए एक बड़ फिर से देखते है देखिए 5 kg एक्सो ग्राम फिर से दिखाया है एक बात का ध्यान रखिए accurate reading मिलने के लिए आपको weight machine को एक flat surface पर रखना पड़ेगा अभी मैंने एक flat surface पर रखा है तो अभी मैं इसमें मेरा खुट का बजन लेने वाला हूँ उसके लिए इसके उपर आपको उठना पड़ेगा तो मैं उठ रहा हूँ अभी और देखता हूँ मेरा बजन कितना बताता है तो यहाँ पर मेरा बजन बता दिया है 70.15 kg और लोग बोलते हैं कि उनको बार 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 रेडिंग लेने से अलग अलग रेडिंग मिलता है तो मैं दुबरा रेडिंग लेके देखता हूँ कि मेरा रेडिंग दुबरा सेम आता है कि नहीं तो चलिए दुबरा उठते है तो देखिए दुबरा भी मेरा same आया है तो उसके बार मैं तिसरी बार भी उठके देखता हूँ कि same reading आता है कि नहीं ताकि आपका doubt दूड़ हो जाए तो चलिए तिसरी बार उतते हैं तो देखिए तिसरी बार भी same reading आया है मतलब यह अच्छा weight machine है और लोग बोलते हैं कि वो लोग जब weight massage पे अलग-अलग position पे खड़ा होते हैं तब भी अलग-अलग reading मिलता है तो चलिए अभी देखते हैं अलग-अलग position पे खड़ा होके तो अभी मैं ऐसे खड़ा हो जाओंगा तो देखिए same reading आया है तो ऐसे ख़़ा होने से भी सेम आ रहा है तो अभी और एक बार डेखते हैं अलग पोजिशन पर ख़़ा होके ये जिरो हो जाएगा तब ये रिडिंग कुछ देर दिखाता है उसके बाद जिरो हो जाता है तो चलिए फिर से ख़़ा होता हूँ मैं अभी ऐसे ख़़ा होता हूँ देखिए सेम दिखा रहा है मतलब ये बहुत अच्छा वेट मेशिन है आप जैसे भी ख़़ा हो आपको सेम रिडिंग मिलेगा और इस वेट मेशिन पे आपको टेंपरेशर भी देखने को मिलता है ये जो 23 दिखा रहा है वो है हमारा रूम का टेंपरेशर तो अभी आपको पता चल गया होगा ये आपके घर पे होना ही चाहिए तो अभी ओडर कीजिए लिंक डेस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बद धन्यवाद और इस तरह का यूसफूल प्रोड़क्स का रिव्यूज देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो जल्दी ही मिलते हैं एक दूसरे यूसफूल प्रोड़क्स के साथ तब तक के लिए नमस्कार